असलाम अलेबूं जाहिद प्यार बच्चों आज हम थल्ब करेंगे क्लास 6 मेच सेहर एक्सराइज 13.3 इस एक्सराइज में सब क्वेस्टिन्स वाट प्रोब्लेम्स है ठीक है इनुटरी मेटर से रिलेटेड वाट प्रोब्लेम्स है वन नमबर ही कि इफ एट पीपल कंजूम प्रोब्लेम्स हाँ मैच वी एटन पीपल कंजूम अगर आठ लोगू ने चार किलोग्राम चाह सकते हैं तो दोस दोस लोगों के लिए कितनी चाओ चाहे है तो देखिए प्रोपोर्टिशन के इस करके हम सॉल्व कर सकते है और अगर चाह है तो इनुटरी मेतर्ट भी इस क कर सकते हैं फ्रपोर्शन मतलब क्या है देखिए आठ लोगू के लिए चार किलोग्राम तो दौस लोगू के लिए क्या होगी एक्स लेट करेंगे ना तो एट बाइट इस्टू फूर इस इकल टू और टैन इस्टू एक्स तो यहां देखिए हम इनिटरी में जाएंगे तो इनिटरी मतलब क्या है इनिटरी मतलब मतलब पहले वां ऊणी की वैलू निकल लेना तो यहां वां उणिट मतलब क्या है देखिए आठ लोगू के लिए चार किलोग्राम चाहिए तो एक लूप के लिए एक विक्ति के लिलिए कितने किलो अगे बाद कितनी avis उससे वान उनिट की वेलू को इंट्यू करने से आपको पूरा अमांट मिल जाएगे तो यह बते हैं उनिटारी मेंटर ठीक है तो दिखिए यहां ऐसी लिखने पड़ेगे एट पीपूल कुंजीम राइस इस एकल टू फोर किलोग्राम तो द्यार फूर आट लूप तो एट के जगां वान लिखिए वान पीपूल मतलब यहां पीपल को जगा फार्सन दिख दीजिए क्योंकियों पीपल पतेना यह जिए सिंगलर में नहीं दे और यहां वान सब्सक्राइस के लिए तो वान कीपूल कुंजीम ड्विए इससनी में कडीगULresh हमें क्सेयन हम यहां कॉ कॉंटिटी उ Krais निकल निहीं हैं तो जिश्को निकल दो इसको राइटसे quarterly नो नहीं लिखना त्रहां राइट राइट साइड में ह्लाइक है तुरा धारना जो विलीं है इसको यहां कि जो व्ली उपरकी लाइन के डिबाइट देद ला तुबर के लाइन यहां उत्लू तकाह दार्ड मतलब हाफ यानिके अधह किलोग्राम तो यह परिजैन कि लिए क् कि अगर आप लुगू के लिए चार केलो ग्राम है तो एक लूग के लिए एक विक्ती के लिए अधह किली ग्रम होगी एक नत है एक उनिट में आता है थो यहां छाहती है सिंपलिस्थ फॉर्म में ओंभात कर सकते हैँ तो आप कितनी लुगू के लिए के दोस लोगों के लिए तो इसका यहां दोस लिए तहने लुगों के लिए जरूरत जो चाहिए वह हम निकल सकते हो तो यहां हम दौस के लिए लिए निकल निकलेक न तो थैंगे लिए 10 into 4 by 8 है आच्छा इजी के लिटू 10 into 4 यह टान उपर के है और यहां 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 यह निचे कि है तो 4208 2510 तो इजी के लिटू निचे लिखना 5 किलोग्राम तो यह होते है अन्सर आप क्केशन नमार टू देखे एक 6 6 मिटर्व गलोग कोस्त उर्म और मस्त्रव以及 टवर्बहीं कीमत मत ग्या ज क्या ऑपके टो दिखिए 7चे से अरतरह मतलब इसको यह टूरी उनिट परल लिजे में लुगवां यह टौ इस साइड की दूनमर लाइन में जो होगी ना मतलब वान इविट के लिए जो फाइंड आउट करनी है वो पहले लाइन की जो राइट साइड में वेल्यू होगी ना इस राइट साइड की विल्यू को लेट साइड की जो नंबर है इससे डिवाइड देना और यहां राइट साइड क्या होगी जो पहले हमें फाइंड आट करनी पड़ेगी इसको राइट साइड में रख देना है और यहां हमें क्या फाइंड करनी कॉस्ट कॉस्ट मतलब पैस तो यहां की जो corresponding पैसे कि पैसे है ना यह 78 तो इसको राइट साइज में रखना तो रूपी इस 78 अपन 6 है तो इस गेल टू तो तो रूपी इस ताटन है तो मतलब वान यूनिट के लिए 13 रूपी है निकाल सकते हैं तो कितने उडिट 11 मेटर तो धरफोर 11 मेटर अब कोस्ट रूपी इस 13 इंटू 11 इस एकल तो 100 रूपी इस 143 है आप पाशन नमबर त्री देखिए इस पैंड रूपीज 126 इन 3 विक्स हाव माच डू आइस पैंड इन ए यार तागर तीन हाफ़ते की मेरा का खर्चा है 120 रूपीज 126 रूपीज तो एक साल के खर्चा क्या होगे तो पहले देखिए एक साल में कितने हफ्टे होते हैं बवन हफ्टे होते हैं 52 विक्स तो तीन हफते के लिए एकस्पेंटिशर है 126 रुपेस तो बार हफते के लिए क्या होते है तो पहले लिए उनितर्य मेटर्ड मेर जाना एक हफते मतलब एक मतलब एक इनिट की वेली निकलना एक हफते के लिए तो देर्फोर आई स्पैंट इन वान विक इस साइट के एमाउंट को मतलब 126 को इस साइट की जो नंबर है को असको में पंडिंग नमर त्री है त्री से डिवैड देर्फोर आई स्पैंट इन 52 वोग्स इस इकल टू रूपीज जास्स फिफ्टी टू इन टो होगी 126 x 3 x 52 अच्छा यहाँ का डेकत में विक जिस्टी लिगना 1 याड इसके टू फिट टू को रूपीज 126 कु पहले 3 से डिवाइड रना 3 4s are 12, 3 2s are 6, 42 42 into 52, 2 184 तो रुपीज 2,184 ठीक है? यहाब रहाट मैं यह चीज लिखना 1 यार is equal to 52 विक्स तो यहाँ matter clear हो जाएगे क्योंकि यहाँ 1 यार दिया यह यहाँ मतलो 1 यार और यहाँ हमने इसको हफ्ते में तबदिल की आप question no. 4 देखिए I pair rupees 2720 for 8 kg of coffee how much do I have to pay for 40 kg of coffee 8 kg के लिए मुझे 2720 रुपिये देने पड़ते है तो 40 kg के लिए कितने देने पड़ेगी तो पहले एक kg के लिए कितनी पैसे देने पड़ेगी वह निकल देना तो देखिए यह तो यहाँ कि क्या निकलना है पाईसा मिकलना है वास निकलना तो इसको राइट साहिँ में रखना एसी लिखना कोस्ट आप एट किलोग्राम और कोपी इसको इससे डिवाइड दना राइट साइड की जो एमाउंट है इसको लेफ साइड की नमबर से डिवाइड दना तो रूपी इस अगर आप चाहिए तो यहाँ इसको एट से डिवाइड दे सकते हैं तो द्यारफ़ आप कितने किलोग्राम की चारीज किलोग्राम तो द्यारफ़ कोस्ट आप 40 किलोग्राम अप कोफी इस इकल टू रूपी इस 40 इन्टू 2720 डिवाइड बाइ एट है तो यहाँ देखिए 85,000 फोट है और 5C इसको इंटर करना तो इस इकल टू रूपी इस 5C अगर इसको इंटर की जाए तो 500,000 है 52010 के रिवाँ है 52735 प्लस 1 366 के रिवाँ त्री है 52010 प्लस 3 13 है तो 13,600 रूपी है मतलब बाओ 40 किलोग्राम के लिए देनी पड़ीगी 13,600 रूपी है अब आइदा मन देखिए एक काट डेलिवर्स 39 टॉन्स अब सेंट इन 13 लोड्स हाँ मच सेंट विल ब्रोट इन 5 लोड्स तो किसी एक टाट मतलब ठेले है एक ठेले से 39 यहाने कि 39 टॉन्स सेंट रेत रेत केरी की जाए सकती है कितने लोड्स में 30 लोडsam तो वह कहां से 5 लोडस तो वही से 5 ल त बार्ठ कि कितने अ मतल्ड़ रेत एक हम स्क पहिया कर दिया की चाहिए है क्यारिए हाँ क्तने लोड तो आप संटेंस ऐसी लिखनी चाहिए यहां सब्सक्राइब तो टॉन चाहिए यहां कार्व चाहिए न तो इसको unit में लेना, is equal to 39 by 13, 39 by 13 tons, therefore, air cart delivers, in कितने loads, 5 loads, in 5 loads, is equal to 5 into 39 by, 39 को टार्टिन से डिवाइड देने से 3 आएगे, और 35,000, 15, 15 tons, यहां भी आप 39 को टार्टिन से डिवाइड देकर, 3 निकाल सकते हैं, 3 आएगे ना, 39 को टार्टिन से डिवाइड देने से, तो यहां भी कर सकते हैं, तो यहां अगर कर ली ना, मतलब 3 निकल गए ना, तो यहां आप क्रेशन में सिक्षते किए 120 वाशार्स और एक्वेली दिस्ट्रिबुटेद और पक्ट इन 4 बॉक्सेश हो मेनी बॉक्सेश वुड वी निज़े टु पक्ट 200 टाम वाशास तो 120 वाशास के लिए 120 मतलब 120 वाशास मतलब वाशास तो आप समझ रहे हैं नाट बल्ट लगाने के लिए जो होते हैं वह एक्विली डिस्ट्रिबुट की गई चार बक्स में हे सिसमायने कारटन कि चुटए चुटाज की बक्स के लिए चार बक्सेश में कितने हैं एक्वे कईसबिस है तो हमेदी बुक्स और इन अधर ने पक्स को साच चाहिए तो यहां कि wash washers के रिए कितने बक्स चाहिए तो यहां देखिए number of box needed for 120 washers is equal to 4 यहां हमें क्या चाहिए number of box चाहिए box कितने लड़ेगी चाहिए वो लड़ेगी box कितने चाहिए वो हमें निकलना पड़ेगा ना तो यहां देखिए box की जो number है वो right side में रखना तो देखिए number of box needed for 120 washers तो therefore number of box needed for one washers one unit में convert करना तो is equal to 4 by 120 120 तो one unit में convert हो गाई तो therefore आप आप box की requirement कितने unit के लिए चाहते हो ना वो निकल सकते है यहां just screen टुकर देना तो कितने वोड़ेगी दूसर दौस है ना तो देखिए number of box needed for 210 210 washers is equal to just 210 इंटो करना है 210 इंटो 4 by 120 तो is equal to 210 इंटो 4 यह दुन नंबर उपर के है नीचे 120 है 0 से 0 कट लाना अचा 4 3s are 12 3 7s are 21 तो is equal to 7 तो इसके answer क्या है यहां इसी ही आप क्शोन नमर सब्सक्राइब दिखें कहां एक्जामिनेशन प्रेपर पॉन्टीन्स 14 प्रिंटेच शीट्स वन तोजन फिफ्टी स्टूरेंट्स सेट फर दी एक्जामिनेशन हा मेनी शीट्स अपफ़ एक्जामिनेशन के लिए एक्सालर में आन्षर की सेट्स होते हैं इसमें 14 फेज सीट्स होते हैं 14 फेजिस मनहां देजिए 14 फेज शीट्स होते hanboyse basis दूब ने अम यह यहां is sheets के जगा में आप pages मान लीजे, just pages मान लीजे, pages क्या है 14 है, वो कितने के लिए, one set में, answer की one set में, कितने pages, 14 pages, तो ऐसे ही 1050 students के लिए कितनी चाहिए, तो एक set paper तो एक student के लिए होगी, तो ऐसे ही 1050 students के लिए कितनी होगी, 14 से इंडुकरने पड़ेगी, just, तो solution एसी करना, one student need 14 sheets, one student needs 14 sheets, तो therefore 1050 students need, इसको जास्ट, 1050 से इंडुकरने, कि कि यहाँ, अल्रडी वान उनीट में है, यहाँ यहाँ यहाँ, एन एक्जामिनेशन पेपर, तो मतलब, एक set, answer script के एक ही set में 14 sheets है, तो एक ही set, एक student के लिए होगी न, तो मतलब, एक student के लिए 14 sheets चाहिए, तो 1000 x 14,000, और 15,000 x 14,700, तो 14,700 sheets, तो 14,700 sheets, how much would she have earned in 9 months, तो किसी एक employee की 2 साल के earning है, 91,200, तो 2 साल मतलब, 24 months, तो इनकी 9 हो ही नहीं की, 9 months की earning क्या होगी है, तो यहाँ एक चीज़ देखिए, 2 years is equal to 24 months, 1 year में 12 months होते हैं, तो अब ऐसी start करना, earnings in 24 months, यहने की 2 years, 24 months, is equal to be 91,200, हमें क्या चाहिए, earning चाहिए, कितने महीने के, 9 महीने के, तो earnings की amount जो है न, वो right side में राखना, तो therefore, आप इससे 1 unit निकाल लेना, मतलब 1 month की earning निकाल लेना, तो earning in 1 month is equal to rupees, इसको 24 से divide देना, बस हो जाएगी, 3,800, अब देखिए, 9 months की है, यह तो months की न, एक month की, therefore, earnings in 9 months is equal to 9 into 3,800, is equal to rupees 34,200, बहुत इसी है, अच्छा, यहां और एक चीज़ देखिए, यहां यह जो line है, आप skip कर सकते है, direct, यह line, दू number line में यह complete कर सकते है, आपके solution, मतलब इस line को नहा लिखके, 91,200 divided by 24 into 9, question में ऐसी कर सकते है, ठीक है, कर सकते हैं, आप 9 number देखिए, the cost of 17 bags of cement is equal to rupees 1674.50, to find the cost of 12 bags, 17 bag cement की किमत 1674.50, तो एसे ही 12 bag के लिए क्रिमत था है, तो पहले एक bag की किमत निकाल लीजिए, cost of 17 bags of cement is equal to rupees 1674.50, therefore cost of 1 bag is equal to rupees 1674.50 divided by 17, इसको 17 इसे रिवाइट देना, ठीक है, अगर चाहा है, director 17 से इसको डिवाइट देखर यहां result पूट कर सकते है, तो आप कितने bag की चाहिए 12 bag की, therefore cost of 12 bag of cement is equal to rupees, इसको 12 cents देकना, यह तो 1 unit के है, मतलब 1 bag की किमत है, तो इसको 12 cents करना से 12 bag की कमत हम निकाल सकते है, तो rupees 1182 है, मतलब 12 bag की किमत 1182 रिप्य है, आप 10 number question देखे, यह length of 27 meter of cloth cost rupees 1518.75 rupees, calculate how much cloth can be bought for rupees 1068.75, तो देखे, यह जो amount है, 1518.75 rupees से 27 meter क्लोथ मिलेगे, तो 1,800 देसम्लाग 75 रिप्य, 1068.75 rupees से आपको कितने मिटर कपले मिलेगे, तो यहां देखे, आपको चाहिए क्या, quantity of cloth चाहिए, कितने मिटर कपले, वो चाहिए आपको, यहां देखे, गलती मत करना, यहां amount हमें नहीं चाहिए, दुने amounts देगे हैं, और पहले की amount है, इसकी corresponding quantity है, यहां कि कपले की measurements देगे है, 27 meter, तो आपको इस amount से कितने कपले, कितने quantity की कपले मिलेगे वो निकलना, तो solution इस डंग से करना, quantity of cloth can be bought for rupees 1518.75 is equal to 27, मतलब इस इतने amount से इतने रुपिय से इतने कपले मिलेगे, तो therefore आप unitary मतलब 1 रुपिय में कितने मिलेगे, तो 27 को इस amount से divide दाना, 27 by 1518.75 ठेके, अचा, यहां divide मत करना, और आप calculation में फस्ट जाहेंगे तो therefore quantity of cloth can be bought for rupees, यह है 1068.75, तो मतलब इसको इस amount से into कर देना, तो is equal to 19 meter, तो मतलब इस amount से आप 19 meters of cloth खरीद कर पाएंगे, ठीके, तो बहुत simple है, यहां देखे, यहां जो cancellation है न, यह ऐसी करना, यहां 0.75, यहां भी 0.75, तो दुन्दू से decimal part remove कर देजिए, इसके बाद cut put कर दाना, ठीके? आप करशन नमर 11 देखे, the cost of 75 envelopes is Rs. 637.50, fine, the cost of 27 envelopes, how many such envelopes can be, what for Rs. 800, and how much money would be left, तो पहले देखे, इतने पाट तक, solve पहले देखे, इतने तक हैंगे, फास्ट पाट solve करेंगे, यहां कि the cost of 75 envelopes, तो अगर 637.50 है, तो 23 envelopes की 30 envelopes की cost कीमत क्या है, पहले निकल लेगे, इन टेरिमेटर में जाना होगा, तो क्या निकलना, find the cost of 23 envelopes, तो cost निकलना, तो cost जो है, यह राइट सेड में राखना, तो देखे, cost of 75 envelopes is Rs. 637.50, देरफोर, cost of one envelope is equal to rupees, इसको 75 से डिवाइड देना, 637.50, अबन 75, तो देरफोर, अचा, एकाम करना, 75 से इसको डिवाइड देना, तो is equal to rupees, 8.5 है, शारे 8 रुपिय है, 75 से इसको डिवाइड देना, तो पहले एकाम करना, decimal point remove कर देना, तो remove करने के लिए 100 से इंटर करने पड़ेगी, क्योंकि decimal के बाद दूर जिस आ रही है, तो इसको भी 100 से इंटर करने पड़ेगी, तो 7500 होगी, इसके बाद cancellation करना, बड़ी नमबर से cancellation में दिक्कत हो जाए, तो चुटी-चुटी नमबर से cancellation करके, आपको 8.5 म एंवलाप से इस इकल टो रूपीस 23 इंटो 8.5, इस इकल टो 23 से स्कुइन टो कर जादा, तो 1 रूपीस 195.50 है, अगर चाहे तो यह जो 0 है last में, decimal point के बाद, ना लगाय तो अब होगी, decimal point के बाद, last में 0 कितने भी लगाये, वही 195.50 ही समझे जाएगी, तो 30 envelops की केमात यह है, आप इहां second part देखते, है, how many such envelops can be bought for रूपीस 800, तो 800 से 800 रूपीज से यह से कितने envelops खुरिद की जा सकती है, और इसके बाद कितने amount बच चाहेगे, आप जो solution की process है, तोड़ा सा उड़ा कर दाना, मतलब, पहले हमें कीमत चाहिएता, अब कीमत है हमारे पास quantity चाहिए, कितने envelops यह चाहिए, तो मतलब कीमत 8.5 रूपी से आपको एक ही envelope मिल गई, अचा, आज, यह लिखना हमारे फॉर रूपीस 8.5 से यह चाहिए, अचा, आजय मतलब लोब, तो धैरपूर 4 रूपीस कितने, 800, 800, लोटा हमें, आज कीमत यह चाहिए, और इसे लिखना है, आज और रूपीस 8.5 से इन्टू 800 मतलब 800 से 800 कु 8.5 से डिवैट देना ठीक है और इसमें कुछ रिमेंडर होगी और वह रिमेंडर मतलब क्या है पैसे बच जाएगी ठीक है तो इसे के रिटू तो आकर 800 कु 8.5 से डिवैट दे जाए तो 94 होगी 94.117 ऐसे आते रहेगी तो देखिए यहां तो इन्टिजर्स डेसिमल नमर हमें नहीं चाहिए पूरा पारफेक्ट कितने एंबलाप्स को रिट की जा सकते 94 तो आप देखिए कितने एमांट बच जाएगे तो एक्चे देखिए देरफोर एस लिखना हामच मानी वूट बी लेफ्ट तो एमांट उप मानी वूट बी लेफ् यह जो 800 रुपिय है ना इससे देखिए एक की किमद साले 8 रुपिय तो 94 एंबलाप्स की किमद क्या होगी 94 इंटो 8.5 तो जाए मांट आएगे ना इसको 800 से मैनस करें तो हमारा हात में तो 800 रुपीय है ना तो 800 रुपीज 800 मैनस रुपीज 8.5 इंटो 94 इस एक्टो रुपी रुपी इस 800 मैनस 8.5 इंटो 94 इसकल टू 790 रुपी 799 रुपी 799 तो 800-799 इसकल टू 1 तो रुपी 1 है तो सिर्फ एक रुपी रुपी बच्चे के तो यह है अंसर आप क्रिशन नंबर 12 देखें कि दी कॉस्ट आप 20 चेयर्स इस रुपीज 5,120 हाव मेनी चेयर्स केन बी बाट फर रुपीज 7996 तो आप नंबर आप चेयर्स चाहिए तो दीखिए 5,120 रुपीज से 20 चेयर्स मिलती है तो 7,937 रुपीज से कितने चेयर्स मिलेगी तो पर र रुपीज 5,120 हू कंवा फिपीज से 20 चेयर्स तो आप दीखिए 1 रुपीज ही कितने बीधी तो देरफो रुपी ऐ वान लुपी जो रुपीज 10 रुपीज से चेयर्स 500 1 2,0 इतने चैयर्स1 तो यहाँ एक भीचर्न नहियर्सYaप भाआ 7936 75936 we can buy 75936 मतलब यह तो unit में आ गया ना 1 unit में तो 1 unit को जी समांट सी इन्ट करना तो 7936 इन्टु 20 by 5120 तो 1 0 से तो 1 0 काट लाना आप डिके 2 2 से इसको खटना 2250 50 तो 1 बचा तो 2 6 12 तो यहा 256 अब यहा 256 से इसको डिवाइड देना 256 317936 तो इजी केल तो 31 चैर्स अच्छा यहा लिखतेता हूं हूं थाटी वान थाटी आटी वान चैर्स तो टो खॉल्ड नंबहर के आंशर होगी है आप तर्डेनम कॉशन दोए इट कोस्ट रुपीस 2400--2 रिपेरे 1.6 किलिमेटर स्ट्रेच ऑप दी रौद होमच उलड और उर्ट कोस्ट टु रिपेरे किलिमेटर स्ट्रेच ऑफ दी रौद तो 1.6 km stretch, मतलब रास्ता हराब होगा, हराब रास्ता को tick करने के लिए 24,000 रुप्य लगती है, तो 1 km के लिए कितने है, तो मतलब यह तो unit है, unit में निकलने होगे, तो 24,000 को 1.6 के डिवाइड देना, और starting ऐसे करना, cost of repairing 1.6 km stretch is equal to rupees 24,000, तो therefore cost of repairing 1 km is equal to rupees, इसको इसे रिवाइड देना होगे, 24,000 रिवाइड देना होगे, 1.6, तो rupees 15,000 है, यहाद के decibel part इसकी रिवाइड करना, तो दूनो नंबर्स को, दिमेटर और दिमेटर को 10 से इंटे करना, क्योंकि 1 को बाद 1 टिजिट है, तो 10 से इंटे करने से हो जाएगे 10 से इंटे करने से क्या होगे, जिसमेल part remove हो जाएगे और इसमें एक 0 लग जाएगे, फिर 16 से इसको रिवाइड देना, तो 15,000 रिवाइगे, तो वो पहुत इसी है, आप लास्ट फोर्टे नमा कॉश्चन देखे, the cost of 30 pence is equal to rupees 45, फाइल, the cost of 45 pence, तो 30 कलम की कीमत है 45 रिप तो 45 को 30 से डिवाइड देने से 1.5 होगी, rupees 1.5, आप लेखिए, एक की क्यमत आ रहे न, तो 45 की क्यमत क्या है, तो 45 की क्या है, तो 45 से इंटे करना, यार इसको करना, तो 67.50 रिपिस, बहुत सिंपल है, तो वही एक सा समाप्त हो गया, तो इस चप्टर की 30.2 तक अपलोड हो चुका, इस वीडियो के बाद, मतलब इस चप्टर की अपलोड कर दोंगा, तो इसके साथ इस चप्टर समाप्त हो जाएगे, और इसके साथ साथ, 13 नमबर चप्टर तक अलड़ी आपलोड करना, कॉम्प्लीट हो गया, लास्ट में दू चप्टर बागी ही, इनको भी आप सब्सक्राइब बितार दना, तो मिलते हैं आगले वीडियो में, जोई ही, दोई नमबर